समस्कार दोस्तों हेलको चैनल में आप तभी का स्वागत हैं दोस्तों आज आपको मैं एक टेक्निक पताऊंगा जिससे आप अपनी कुंडली से 2 मिनिट में भी पता कर सकते हैं कि आपकी जॉब कब लगी होगी और किस एर लगी होगी और अगर आपकी जॉब छूट गई है जिनकी जॉब छूट गई है उनको पता करना है कि उनकी जॉब कब लगेगी कितने महीनों बाद लगेगी ये एक छोटा सा smart method है जिसको आप apply करके देखिएगा और जिनकी जॉब पहले लगी होगी तो उनको ये देख लिजेगा कि उनको कब किस तरीके से लगे होगी तो comment में जहूर mention करिएगा कि ये formula उनके ओपर applicable है हुआ कि नहीं हुआ तो दोस्तो यहाँ पर आज की वीडियो मताएंगे कि किस तरीके से D10 chart से जाने कि आपकी job कब किस year में लगेगी अगर job छूट गई है तो कितने महीने बाद वापस लगेगी तो यह है topic दन्यवाद दोस्तो यह पूचानल को देखने के लिए प्लीज भी subscribe दो चैनल चैनल के नीचे ग्रेट बटन होगी इसको click कर दिए उसके बगल में ring bell होगी आप चलते हैं topic के दर की d10 चार्ट से जाने कि आपकी जो छूटी हुई job है वो कब लगेगी वापस तो दोस्तों यह सिर्फ छूटी हुई job के लिए है कि जिनकी job छूट गई है या पर job नहीं मिल रही है तो उनको किस महीने किस अफसर पर होगी और यह भी यह फार्मूला तभी अपलाई होगे जब आप job के लिए search out कर रहा है तो आपको करना क्या है अपना लगन चार्ट सब लोग अपना लगन चार्ट नौमाज चार्ट और दश्माज कुंडली जानते ही होगे आजकल के software में सबकी बनी रहती है तो आपको सिफ दो पॉइंट नोट करने है वो पॉइंट क्या है वो मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले current महादशा देख लिजएगा कि कौन सी चल लई है हम सबसे पहले पहला point लेंगे कि current महादशा किस की चल लई है ठीक राहू का position number देख लिजएगा राहू किस राशी में बैटा हूआ है राहू यहाँ पे मकर राशी में बैटा हूआ है ठीक है शनी की राशी में ठीक मकर राशी राहू में बैटा हूँ यानि कि राहू मकर राशी कहां पड़ती काल पुर्शा कुंडली में कुंडली का दस्वा घर जो पड़ती है तो यानि कि राहू की महादसा में करियर में कोई ना कोई प्रबाव आएंगे अप डाउन अप डाउन चाहे जैसे हूं क्योंकि राहू यहाँ पे करियर के साइन में मकर राशी में बैटा हुआ है तो जॉब के लिए अप एंड डाउन करता रहेगा ठीक है उसी प्रकार आपको यह पता चल जाएगा कि किस तरीके से अब आपको जॉब छूट गई है तो वापस कब मिलेगी तो आपको अपने लगन चार्ट और दश्मान चार्ट और नॉमान चार्ट में कौन सा हाउस देखना होता है 6th हाउस जी हाँ दोस्तों अपना 6th हाउस देखिए 6th हाउस यहाँ पर लगन चार्ट में 6th हाउस की जो राशी है दो नमबर है और यहाँ पर नॉमान चार्ट में जो राशी है 6th हाउस की राशी है वो मेश राशी है और D10 चार्ट में यहाँ पर मकर राशी है दस नमबर राशी लगी है ठीक है तो अब आपको यह क्या करना है कि यहाँ पर सबसे पहले आपको लगन चार्ट और दश्मान चार्ट में जो राशी नमबर है वो जोड लीजेगा तो 2 प्लस 10 is equal to 12 यानि कि 12 यानि कि एक वर्स बाद ठीक अब इन दोनों को यहाँ पर माइनस कर लेंगे 10 माइनस 2 8 यानि कि 8 महीने बाद अब आपको यह क्या करना है नमान चार्ट में जोड लेना है 1 प्लस 10 11 यानि 11 महीने बाद एक माइनस कर लेंगे 10 माइनस 1 9 यानि 9 महीने बाद तो overall तुम्हाँ आपको यह 9 महीने मिल जाएगा तो इस तरीके से आप पता कर सकते हैं कि आपकी जो छूटी हुई जॉब कितने महीने के अंदर लगेगी ठीक है और दूसरी बात आपको यह भी पता करना है कि आपको कौन से महीने में लगेगी तो राहू जिस ग्रह की मादसा चल लएगी है उस ग्रह का मादसा का मैं देखी कि राहू जैसे यहाँ पर राहू की मादसा चल लएगी है तो राहू यहाँ पे दूसरे घर में मकर राशी में बैटे यानि कि दस्वा महिना अक्टूबर महिना होता है तो अक्टूबर के महिने में मिलेगी ठीक है और अगर जो महिना अभी चला है उस महीने से दसवा महीने भी गिन सकते हैं तो उस तरीके उस वाले में भी लग सकती है तो इस तरीके से आप जाँ सकते हैं कि आपकी डीटेंट चार्ट की साहता से जुटी वी जॉब कब मिलेगी किस महीने लगेगी धन्यवाद दोस्ते एलफो चानल को देखने के लिए प्लीज प्लीज सस्क्राइब दा चानल समस्या हूँ मेल कर देना धन्यवाद दोस्ते एलफो चानल को देखने के लिए